सब्सक्राइब करें यूट्यूब चैनल Exam Tricky को और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय से मिले। Hello everyone, welcome to Exam Tricky. दोस्तों आज इस video में हम बात करेंगे वैकेंसीज पर, यानी कि वैकेंसीज का नोटिस आ चुका है DSSSB के द्वारा और यह नोटिस आप देख सकते हैं कि 12/5/2021 को यह नोटिस दिया गया और यहां पर जितने भी TGT के स्टूडेंट्स हैं और PRT के स्टूडेंट्स हैं सभी के लिए यहां पर आपको वैकेंसीज देखने को मिलेंगी। टोटल वैकेंसीज लगभग में आपको यहां पर 7000 के करीब में टोटल वैकेंसीज आपको देखने को मिलेंगी। और साथ ही साथ जो सब्जेक्ट वाइज हैं TGT की वैकेंसीज वो भी हैं और PRT की भी लगभग में 500 के ऊपर ऊपर आपको वैकेंसीज यहाँ पर देखने को मिलेंगी। दोस्तों एज रिलैक्सेशन क्या होगा, कौन से स्टूडेंट्स कहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं और टोटल पेपर कितने नंबर का होगा, पेपर ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा, आपका जो फॉर्म है वो कब से कब तक भरा जाएगा, संपूर्ण जानकारी यानी कि फुल Information दोस्तों आपको इस video में मिलने वाली है। तो video को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे यदि नए थे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको जानकारियाँ देता रहता हूँ मैं, चाहे वह स्पेशल एजुकेशन की जानकारी हो आपकी, चाहे वो वैकेंसीज से रिलेटेड जानकारी हो। तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय से मिलती रहेगी। video को शेयर करना ना भूलिएगा, सभी अभ्यर्थियों के पास video को शेयर कर दीजिएगा। चलिए देख लेते हैं आज दोस्तों आप देख सकते हैं कि डेट 12/5/2021 है और 2021 12/5/2021 का नोटिस है दोस्तों यहाँ पर। और आपके फॉर्म कब से भरे जाएंगे, open date of application form दोस्तों 25 मई 2021 से आपके फॉर्म भरे जाएंगे और कब तक भरे जाएंगे, क्लोज होगी डेट आपकी 24/6/2021, यानी कि 24 जून तक आपके फॉर्म भरे जाएंगे। साथ ही साथ मैं बता दूं आपको कि जो आपकी TGT की वैकेंसीज हैं यहाँ पर आपको देखने को मिल रही हैं ये, तो ये आपको जितने भी स्टूडेंट्स हैं सबको सब्जेक्ट वाइज देखने को मिलेंगी। और यहाँ पर आपको पोस्ट कोड देखने को मिलेगा, नेम ऑफ द पोस्ट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी और नेम ऑफ द डिपार्टमेंट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, कौन सी डिपार्टमेंट के द्वारा कौन सी पोस्ट निकाली गई है, और साथ ही साथ ग्रुप और ग्रेड पे। और एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज दोस्तों, जो वैकेंसीज हैं EWS की कितनी है, UR की कितनी है, यानी कि अनरिजर्व कैटेगरी की कितनी है, यहाँ पर OBC की कितनी है, SC ST, ST कितनी है और टोटल वैकेंसीज कितनी है, तो ये सब आपको इस पूरी PDF में देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर बात हो रही है हिंदी फीमेल टीचर की, और हिंदी फीमेल टीचर की जब बात हो रही है तो यहाँ पर आप ग्रेड पे देख सकते हैं। और इसी प्रकार से पाँच सौ इक्यावन जहाँ जहाँ पर ओबीसी की इक्यानवे और यूआर कैटेगरी की तीन सौ दस। दोस्तों अगर मैं टीजीटी में रिलैक्सेशन की एज रिलैक्सेशन की बात करूं तो यहाँ पर आपको बत्तीस साल होना चाहिए, आपके पास एज होनी चाहिए थर्टी टू ईयर्स। और ज़्यादा से ज़्यादा जो अभ्यर्थी दूसरे यानी कि जो अभ्यर्थी यूपी के हैं, जो अभ्यर्थी राजस्थान के, तो इनको एज रिलैक्सेशन नहीं मिलने वाला। एज रिलैक्सेशन उसी को मिलेगा जो दिल्ली का निवासी है, यानी कि जो दिल्ली में रहता है। और किसी भी बाहर के जो स्टेट्स हैं, अगर कोई यहाँ से जाता है तो उसको एज का रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा। अब बात कर लेते हैं इसी प्रकार से जितनी भी आपकी वैकेंसीज हैं, यहाँ पर आपको नेचुरल साइंस के लिए निकली हुई है, फीमेल की, मेल की, और मैथ्स के लिए भी है, सोशल साइंस के लिए भी है, मेल्स और फीमेल्स सभी कैटेगरी की ये वैकेंसीज आपको दी हुई हैं। असिस्टेंट टीचर प्राइमरी, अब हम बात कर लेते हैं असिस्टेंट टीचर प्राइमरी और यहाँ पर असिस्टेंट टीचर नर्सरी, यहाँ पर दोनों की निकली हुई वैकेंसीज हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं चार सौ चौंतीस टोटल पोस्ट है ये, और यहाँ पर ये चौहत्तर पोस्ट है। और यहाँ पर प्राइमरी टीचर जो ये आपको एमसीडी की यहाँ पर देखिए प्राइमरी टीचर ये आपकी 120 वैकेंसीज आपको ये देखने को मिलेंगी। टोटल वैकेंसीज आपको चार सौ चौंतीस, यहाँ पर नर्सरी के लिए प्राइमरी दोस्तों नर्सरी के लिए चौहत्तर और यहाँ पर असिस्टेंट टीचर 120, यानी कि अगर हम इन दोनों की बात करें तो लगभग में पाँच सौ चौवन के करीब में यहाँ पर पोस्टें आपको देखने को मिलेंगी। और इसके लिए दोस्तों क्या है, पहले आप मैं टीजीटी के लिए आपको बता देता हूं कि जो ये आपकी पोस्टें हैं इसके लिए आपको बीएड होना चाहिए, बीएड होना चाहिए, प्लस आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, ग्रेजुएशन होना चाहिए, और प्लस आपका जो सीटेट लेवल है, सीटेट का जो फॉर्म है वो सेकंड वाला आप पास होने चाहिए। इतना आपके पास क्राइटेरिया होना चाहिए इन सभी पोस्टों के लिए। लेकिन जो आपकी ये पोस्टें हैं चार सौ चौंतीस वाली, और ये आपका पोस्टल कोड ये, और साथ ही साथ ये जो पोस्टें तीन पोस्टें हैं ये हैं आपकी प्राइमरी लेवल की। और यहाँ पर आपको एज जो है आपकी एज रिलैक्सेशन होनी चाहिए थर्टी ईयर्स, साथ ही साथ आपने ट्वेल्थ कर रखा हो, प्लस डिप्लोमा कर रखा हो, और साथ ही साथ सीटेट आपका पास हो। और ट्वेल्थ डिप्लोमा किन की चीज़ों का आपका डीएलएड का हुआ, बीएलएड का हुआ, या बीएड नहीं कह रहा हूं दोस्तों, बीएलएड कह रहा हूं, डीएड का हुआ, डीएलएड का हुआ। और यहां पर जो एग्जाम्स होंगे, जो ये एग्जाम्स होंगे आपके प्राइमरी टीचर्स के, तो ये जो एग्ज़ाम होगा ये ऑनलाइन मोड से होगा, ये ऑनलाइन मोड से होगा। और जो ये PRT के दोस्तों जो आपके TGT के जो एग्ज़ाम्स होंगे, TGT के जो एग्ज़ाम्स होंगे, जो इन पोस्टों के लिए एग्ज़ाम्स होंगे, इनके लिए अभी ऑनलाइन या ऑफलाइन मोड डिसाइड नहीं हुआ है। और इनका जो टोटल मार्क्स होता है ये होता है 200 नंबर का। पहला पेपर आपका 100 नंबर का होगा और जो दूसरा पेपर होगा वो भी आपका 100 नंबर का होगा। इसी प्रकार से संपूर्ण जानकारी आप यहाँ पर भी देख सकते हैं। और अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़े हुए हैं, टेलीग्राम ग्रुप से जुड़े हुए हैं तो वहाँ पर मैं इस पीडीएफ को सेंड कर दूंगा, आप अच्छे से देख करके वहाँ पर जान सकते हैं कि क्या-क्या चीज़ें आपको यहाँ पर कही गई। तो सारी पोस्टल कोडें, सारी चीज़ें यहाँ पर आपको इस प्रकार से दी हुई हैं। जो भी चीज़ें थी मैंने आपको शॉर्टकट में सब समझा दिया है और लगभग इतना ही आप लोगों के लिए है भी। तो जाकर के आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइएगा, वहाँ पर आप लोग जितनी भी चीज़ें हैं आप लोग अगर अच्छे से इसको पढ़ लेंगे तो बिल्कुल और भी आपको क्लियर हो जाएगा। वैसे लगभग क्लियर हो चुका होगा। असिस्टेंट टीचर प्राइमरी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टोटल पोस्टें 434 आपको देखने को मिल रही है। सीनियर सेकेंडरी जो आपका है वो आपके पास में 50% मार्क्स होने चाहिए और 2 साल का डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन होना चाहिए। किसी भी डिप्लोमा से हो आप, एलिमेंट्री एजुकेशन का डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए, जो कि जो रजिस्टर्ड बोर्ड है उससे ऑर्गेनाइज होना चाहिए। और साथ ही साथ सेकेंडरी, सीनियर सेकेंडरी और एटलीस्ट 45% मार्क्स आपके 2 इयर्स के डिप्लोमा में होने चाहिए और diploma in elementary education NCTE से अप्रूव्ड होना चाहिए। तो यहाँ पर आपको सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। और देख सकते हैं आप कि सीटेट जो है वो मांग रहा है, सीटेट आपके पास 1 टू 5 का होना चाहिए। जो प्राइमरी के टीचर हैं, जो PRT की वैकेंसीज हैं, वहाँ पर 1 टू 5 की लिए सीटेट पास होना चाहिए। बाकी सब चीज़ें यहाँ पर एज लिमिट भी देख सकते हैं, 30 ईयर्स यहाँ पर दिया गया है और ये देख लीजिए। तो दोस्तों जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो जान-, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों के पास वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा, जिससे सभी को जानकारी मिल सके। और टेलीग्राम ग्रुप पर जाकर के आप अपनी पीडीएफ प्राप्त कर लीजिए और सही से उसको देख करके जितनी भी जानकारी आपसे छूट रही है, लगभग जानकारी हो चुकी है, और आपसे अगर कोई भी जानकारी छूट रही है तो वहाँ पर आप जाकर के देख सकते हैं, आप पढ़ सकते हैं। दोस्तों मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।